हेलो मित्रों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Raghav sir science में। आज हम कक्षा 10वीं विषय विज्ञान के अध्याय 10 प्रकाश परावर्तन एवं अपवर्तन पर आधारित ज्ञान बोध वाले प्रश्न को समझेंगे। आज का हमारा प्रश्न है, कोई प्रकाश की किरण एक पारदर्शी माध्यम से दूसरे पारदर्शी माध्यम में प्रवेश करते समय अपना पथ क्यों मोड़ लेती है? अभी हमने देखा कि अपवर्तन की घटना में प्रकाश की किरण अपने मार्ग से मुड़ रही है, विचलित हो रही है। हमसे कारण पूछा गया है कि जब माध्यम बदलता है तो प्रकाश की किरण क्यों मुड़ जाती है। लीजिए हम चित्र के माध्यम से आपको समझाते हैं। ये प्रकाश की किरण या लेजर किरण वो प्रकाश स्रोत से निकली, निकलने के बाद कांच में गई, कांच में जाते ही मुड़ गई, फिर कांच से पुनः हवा में गई तो पुनः मुड़ गई। तो इस प्रकार प्रकाश की किरण या लेजर किरण जब माध्यम बदल रही है, हवा से कांच और कांच से हवा, तो अपने मार्ग से मुड़ रही है। हमें पता करना है कि क्यों मुड़ती है। बहुत आसान। प्रकाश की किरण जब एक पारदर्शी माध्यम से दूसरे पारदर्शी माध्यम में तिरछी प्रवेश करती है तो उसके वेग में परिवर्तन हो जाता है। प्रकाश की चाल दूसरे माध्यम में पहले माध्यम के सापेक्ष कम या ज्यादा हो जाती है, जिससे वह अपने मार्ग से मुड़ जाती है। चलिए और हम इस बात को स्पष्ट करते हैं। यहां देखिए, विभिन्न माध्यमों में प्रकाश की चाल दिखाई गई है। निर्वात या हवा में प्रकाश की चाल तीन गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड होती है। और पानी में देखिए प्रकाश की चाल कम होती है, हवा से कम। और पानी के बाद कांच पे आइए, कांच में प्रकाश की चाल और कम हो गई है। तो इस प्रकार जैसे जैसे प्रकाश विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाता है, हवा से पानी सघन, पानी से कांच और सघन, तो जैसे जैसे प्रकाश विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाता है, प्रकाश का वेग या प्रकाश की चाल कम होती जाती है, इस तालिका में दिखाई दे रहा है। और जैसे जैसे प्रकाश की चाल कम होगी वैसे वैसे प्रकाश मुड़ता चला जाएगा। इसका उल्टा भी हो सकता है। अगर प्रकाश कांच से पानी और पानी से हवा में आए, अर्थात सघन से विरल माध्यम की ओर आए, तो प्रकाश का वेग बढ़ेगा, बढ़ेगा तो भी प्रकाश अपने मार्ग से मुड़ जाएगा। तो वेग परिवर्तन के कारण ही प्रकाश विचलित होता है। हम एक बहुत अच्छे से चित्र के द्वारा आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए, एक बिंदु से प्रकाश की किरण निकल रही है और प्रकाश की किरणों का मार्ग वृत्ताकार है। आप खुद देखें, निकलने वाली प्रकाश की किरणें वृत्ताकार निकल रही हैं और आगे बढ़ रही हैं। अब एक तरफ कोई माध्यम नहीं है, अर्थात एक ही माध्यम है, माध्यम नहीं बदल रहा है, तो वो एक समान वेग से प्रकाश की किरणें आगे बढ़ रही हैं और वृत्ताकार मार्ग बनाती जा रही हैं। लेकिन दूसरी तरफ देखिए, माध्यम बदल गया। ये माध्यम है विरल हवा और नीचे का माध्यम है सघन पानी या कांच।
अब प्रकाश जब हवा से कांच में गया, विरल से सघन माध्यम में गया, देखो जा रहा है, ये आया प्रकाश विरल से और ये सघन में गया, तो देखिए आप प्रकाश का वेग कम हो गया और प्रकाश जो वृत्ताकार रिंग बना रहा था अब वो परवलयाकार रिंग बना रहा है। तो इस प्रकार जब प्रकाश विरल से सघन माध्यम अर्थात हवा से कांच में आता है तो उसका वेग कम हो जाता है और ये चित्र बता रहा है कि पहले हवा में वो वृत्ताकार मार्ग पे से आगे बढ़ रहा है, वृत्ताकार रिंग बना रहा है और जैसे ही वो कांच में आया उसने परवलयाकार रिंग बनाना शुरू कर दी, उसका वेग कम हो गया और जब वेग कम होता है तो वह अभिलंब की ओर मुड़ जाता है। ये देखिए अभिलंब की ओर मुड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। तो हमें समझ में आ गया, हम और अच्छे से समझते हैं। जब प्रकाश विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाता है तो प्रकाश का वेग कम हो जाता है। प्रकाश के वेग के कम होने से वह अभिलंब की ओर झुक जाता है। और इसके विपरीत जब प्रकाश सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाता है तो प्रकाश का वेग बढ़ जाता है। प्रकाश का वेग बढ़ने से वह अभिलंब से दूर हट जाता है। तो इस प्रकार उत्तर हमारे सामने है। प्रकाश की किरण जब विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश करती है तो वेग कम या धीमा हो जाता है, तब वह अभिलंब की ओर झुक जाती है। परंतु जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है तो उसका वेग बढ़ जाता है और वह अभिलंब से दूर हट जाती है। तो इस प्रकार वेग परिवर्तन होने से प्रकाश की किरण अपने मार्ग से मुड़ती है।
उम्मीद है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसे अधिक से अधिक लाइक तथा शेयर कीजिए एवं ऐसे ही अन्य शिक्षास्प्रद वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।